नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Poojagharsansar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, यदि आपको अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी है, यानी कि किसी भी समस्या से आप ग्रसित नहीं हैं और आप कई सारे मेडिकल ट्रीटमेंट भी करा चुके हैं, फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है कि कमी कहाँ पे हो रही है जिसकी वजह से आपको प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत ही अच्छे उपाय के बारे में, जिसमें आपको कुछ भी खाने पीने की चीज़ें मैं नहीं बताने वाली हूँ। आज की इस वीडियो में मैं सिंपल massage बताने वाली हूँ जो आपको हर एक दिन करनी है सोने से पहले, और इससे अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी की समस्या दूर हो जाती है। ये बहुत ही ज़्यादा बेहतर सोल्यूशन है आपके लिए यदि आप जल्द से जल्द गर्भधारण करना चाहती हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए फ्रेंड्स, और जो भी नए व्यूवर्स हैं वो जरूर चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन कर दें ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें। आइए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी का मतलब होता है यदि आपकी पीरियड रेगुलर आती है, स्पर्म काउंट में भी कोई कमी नहीं है, ओवुलेशन भी ट्रैक कर रहे हैं, आपके समय से हो रही है, आपने कांटेक्ट भी बनाया लेकिन फिर भी आपको गर्भधारण नहीं हो रहा है, इसे कहते हैं अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी। इस दौरान यदि आप डॉक्टर से मिलते हैं, सारे जांच कराते हैं, तो इसमें भी कुछ भी माइनर सा भी प्रॉब्लम शो नहीं होता, क्योंकि जो प्रॉब्लम है वो बहुत ही अधिक माइक्रोस्कोपिक है, जो आंखों से दिखाई नहीं दे सकता, किसी रिपोर्ट्स में नहीं आ सकता, लेकिन प्रॉब्लम तो है, इसी वजह से आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी कंडीशन में डॉक्टर इसे अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी कहते हैं। अब इस दौरान आपको क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स, मैं बहुत ही सरल उपाय आपको बताने वाली हूँ, बहुत ही आसान तरीका, लेकिन जो भी उपाय है वो सही तरीके से करने से ही महिला गर्भवती हो सकती है। तो यदि आप जल्द से जल्द गर्भधारण करने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रही हैं तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा महिला के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए कैस्टर ऑयल होता है। castor oil यानी अरंडी का तेल। ये जो अरंडी का तेल होता है ये बेसिकली वनस्पति तेल होता है, लेकिन इसका उपयोग massage में किया जाता है। अब ये आपकी इनफर्टिलिटी समस्या को कैसे दूर करेगा, तो फ्रेंड्स आप सही तरीके से इसका यूज़ करेंगे तो ही आपकी ये इनफर्टिलिटी समस्या को दूर करेगा, क्योंकि इस तेल में ऐसे कई सारे एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो आपकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हेल्दी करता है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि इस तेल को आपको किसी भी अच्छे ब्रांड का लेना है या फिर किसी भी अच्छे शॉप से लीजिए जिसमें कि आपको केवल ओरिजिनल castor oil ही मिले, इसमें किसी भी चीज़ की मिलावट ना हो। ओरिजिनल castor oil यानी अरंडी का तेल ही आपके लिए बेनिफिशियल है, तो आप इसे परचेस करके लाइए। और साथ ही साथ आपको क्या करना है, डेली सोने से पहले आपको इस तेल को गुनगुना कर लेना है गर्म। गुनगुना गर्म यानी कि जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं उतना गर्म, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं। गुनगुना मतलब एकदम हल्का सा जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है उससे थोड़ा सा ऊपर आप इसको गुनगुना कर लीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि सोने से पहले, केवल महिलाओं के लिए ये उपाय है, सोने से पहले नाभि जो होती है इसके आसपास आपको इसका massage करना है। अब फ्रेंड्स कई सारी महिलाएं यहीं पे गलती करती हैं कि उनको एग्जैक्टली massage कैसे करना है ये पता नहीं होता, कितनी बार करना है ये पता नहीं होता, जिसकी वजह से ये कभी-कभी रिजल्ट नहीं दे पाता है सही। तो आगे हम जानने वाले हैं कि इसको कैसे आपको massage करना है। पहले फ्रेंड्स हम ये जान लेते हैं कि इस तेल से फ़ायदा कैसे होगा और आपको ये कैसे लाभ पहुंचाएगी। फ्रेंड्स जो नाभि होता है वो पूरे शरीर की केंद्र बिंदु होती है। यहाँ से कई सारे रोग उत्पन्न होते हैं और कई सारे रोगों का हल भी मिलता है। फ्रेंड्स अगर कई सारी महिलाओं को ब्लोटिंग की परेशानी होती है जो कि अगेन आपके गर्भधारण को रोकती है, तो ब्लोटिंग यानी गैस बनने की समस्या ये हो सकती है फ्रेंड्स कि आप जब आप खाना खाते हैं तो बहुत जल्दी मुंह चलाते हैं, इस वजह से हो सकती है, या फिर बहुत सारी महिलाओं को पाचन क्रिया में कमी होती है। तो ब्लोटिंग की समस्या एक ऐसी समस्या है जिसमें आपको गर्भधारण नहीं हो सकता। तो जब आप massage करते हैं आपकी ब्लॉटिंग की समस्या रिलीज हो जाती है। साथ ही साथ पेट से संबंधित जो कि क्रैम्प्स की प्रॉब्लम आती है बहुत सारी महिलाओं को पीरियड के दौरान, तो ये जो परेशानी होती है, पीड़ा होती है, इसमें भी आराम मिलता है। आपको अगर किसी प्रकार का कब्ज हो जाता है और आप इसे अगर लगाना स्टार्ट करोगे तो आपका पेट बहुत ही अच्छे से हल्का हो जाता है। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट बात आपको ये भी याद रखनी है कि जो कस्टर्ड ऑयल का massage होता है, इससे फ्रेंड्स क्या होता है कि जो महिलाएं पीसीओडी से परेशान हैं, ग्रसित हैं, जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा टमी एरिया पे फैट जमा है जो कि अगेन प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होने देता, तो अगर ऐसे भी आपको कंडीशन है तो यहाँ से चर्बी को रिलीज होने में बहुत ही ज़्यादा आसानी मिलती है, क्योंकि जब आप massage करते हैं पेट पे तो यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है। एक गर्मी से उत्पन्न होती है जो कि ऑटोमेटिकली आपके पेट के लिए भी अच्छी होती है और यहाँ से चर्बी को हटाने में सहायता करती है। तो आपको प्रेग्नेंट बनने के लिए ओवरऑल ये बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करती है और पेट बहुत ज़रूरी है अगर आपको प्रेगनेंसी कंसीव करना है। अब हम जानते हैं कि कस्टर्ड ऑयल को कैसे यूज़ करना है। दोस्तों अरंडी के तेल को सबसे अच्छा यूज़ करने का ये तरीका होता है कि सोने से पहले आप जब रिलैक्स हो जाते हैं सोने के लिए, उसके समय ही आपको ये वाली थेरेपी लेनी है। आपको कस्टर्ड ऑयल यानी कि आपको अरंडी के तेल गुनगुने करने हैं। उसके बाद आपको चार बूंद से ज़्यादा नहीं लेना है, नाभि पे बस चार बूंद डालिए और दो बूंद आप अपने फिंगर्स पे इस तरीके से रब करके लगा लेंगे।
आपको एक ही हाथों का, हथेलियों का इस्तेमाल करना है, दोनों का नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे पेट का जो डायरेक्शन होता है वो बिल्कुल आपको तेल अप्लाई करने के बाद सर्कुलर मोशन में घुमाना है। सर्कुलर मोशन होता है यानी बिल्कुल राउंड इस तरीके से आपको मालिश करनी है पेट के ऊपर, नाभि के आसपास, नाभि के अंदर दो बूंद तेल ज़रूर जानी चाहिए और दो बूंद तेल आप आपके फिंगर्स पे लगा लीजिए। अच्छे से सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए 30 से 40 बार, यानी ये हाथ जो है, फिंगर्स जो है आपके, वो 30 से 40 बार इस तरीके से राउंड राउंड घूमना चाहिए और जब 30 से 40 काउंट करिए हो जाता है, उसके बाद इसे स्टॉप कर दीजिए। बहुत ज़्यादा हार्डनेस नहीं दिखानी है, बहुत आराम से massage करना है, यानी आपको हाथों को घुमाते रहना है। और यहाँ पे आप फील करेंगे कि बहुत ही अच्छे से आपको एक थोड़ी सी गर्माहट सी फील होगी। ये बहुत ज़्यादा अच्छा संकेत होता है और ये एक अच्छे मालिश का उदाहरण होता है। तो आपको इसी तरीके से हाथ घुमाते हुए मालिश करना है, आपको डेली ये करना है। आप पीरियड के दौरान, ओवुलेशन के दौरान कभी भी इसको रिपीट कर सकते हैं। बहुत बेस्ट और बहुत जल्दी रिजल्ट देगा, क्योंकि इस पे कई सारी स्टडी भी हो चुकी है। और जिन महिलाओं को अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी की समस्या है उन्हें fertility massage ज़रूर करना चाहिए। इसे fertility massage कहा जाता है फ्रेंड्स। ये बहुत ही लाभप्रद आपके लिए साबित हो सकता है, तो आप बिल्कुल ट्रस्ट करें। कई सारी महिला दोस्तों ने इसी थेरेपी पे कंसीव कर लिया है फ्रेंड्स, तो ये ज़रूर आप करिएगा, आज से ही करना स्टार्ट कर दीजिए। और फ्रेंड्स एक और चीज़ ध्यान में रखिए कि आपका ओवुलेशन ट्रैक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि जिन महिलाओं को ओवुलेशन में परेशानी आती है, नहीं पता चल पाता, तो आप कई सारे मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में वीडियो है उसे देखिए, वहाँ पे ओवुलेशन के लक्षण बताए गए हैं, ओवुलेशन आपके पीरियड साइकिल के हिसाब से कब होता है ये भी बताई गई हैं। तो ओवुलेशन जब आप ट्रैक कर लेंगे और उसी दौरान कांटेक्ट में रहेंगे तो बहुत ही जल्दी ये बेनिफिट भी देगा massage और साथ ही साथ आप कंसीव भी कर लेंगे। दोस्तों अब ये भी जान लेते हैं कि ये massage आपको किन कंडीशन में नहीं करनी है। फ्रेंड्स अगर आपके पेट में पथरी की परेशानी है या फिर आपके पेट में फ्रेंड्स किसी भी प्रकार का विकार है, ब्लड सर्कुलेशन या फिर रक्त का बहाव कहीं से अंदर से हो रहा है या मेडिकल कंडीशन से आप ग्रसित हैं, आप प्रेगनेंसी में हैं यानी प्रेग्नेंट महिला हैं, तो ये सारे massage उनके लिए अवॉइड होते हैं, उनके लिए नहीं होते हैं। तो इस बातों का भी ध्यान रखें। आप नॉर्मल तरीके से स्वस्थ हैं तो ही आप इस तरीके के massage को उपयोग में लाएं फ्रेंड्स। साथ ही साथ आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी और क्वेरी है, कुछ भी और जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स अपने खाने पीने पे नियम संयम बना के रखिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल मसाला आपकी इनफर्टिलिटी को बढ़ाता है। तो ऐसे किसी भी खाने को नहीं लेना है, जंक फूड वगैरह जो आपकी इनफर्टिलिटी को अगेन और भी ज़्यादा बढ़ा दे। आपको अच्छे से खाना जो है आयरन युक्त, प्रोटीन युक्त ये सारी चीज़ें लेनी है, नेचुरल डाइट लेना है, ज़्यादा साग सब्जी, फल फ्रूट ये सारी चीज़ें खाने में इंक्लूड करना है।
दोनों को, महिला और पुरुष दोनों को ही, और स्ट्रेस नहीं लेना है। तो I really hope इस वीडियो में बहुत सारी आपने नॉलेज गेन की है। ये fertility massage आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, आपको बहुत जल्दी कंसीव करा देगी फ्रेंड्स। और इस वीडियो को अगर आप थोड़ी भी पसंद कर रहे हैं तो एक लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड सर्कल्स में भी। नए व्यूवर्स ज़रूर Subscribe करके बेल आइकन ऑन कर दें। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।